गुटखा बनाने वाले क्या तेरे मने में समाई काहे को गुटखा बनाई तुने काहे को गुटखा बनाई गंदे चीजों से तुने इसको बनाया छिपकली को तुने मारे सुखाया क्या करते हैं पापा मेरे पापा टोटो चलाते हैं तोटो चलाते हैं यस सर जीना है तो पापा सराब मत पीना कड़ी में हैं नच से चार पैसे कमाते हो आधी से ज़्यादा सराब में उडाते हो इसको जितना उचा पोष्ट आप लोग को सबोर्ट से मिल सकता है जी रीले बना बे घर के बहुरिया नाचे घुंगटा उठाई जमाना बदा ले गई जमाना बदा ले गई दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नमस्कार मैं हूँ राजी ब्रंजन और आप देख रहे हैं जनादेश नियोज परतिभा किसी अनुदान की मोहताज नहीं होती है खास कर बिहार में परतिभा की कोई कमी नहीं है इन दिनों सोसल मीडिया पर कई लड़किया तेजी से बाइरल हो रही है हमारे साथ एक छोटी सी बच्ची है जिसका नाम है खुसी बर्मा वो भी रातो रात काफी तेजी से बाइरल हो रही है वो भी गुठका का गाना गाकर क्या नाम हुआ तुम्हारा खुसी बर्मा कहां की रहने बाली हो मैं सोसरा की रहने बाली हो पिता जी का क्या नाम है पिता जी का नाम अनील कुमार बर्मा है क्या करते हैं पापा मेरे पापा टोटो चलाते हैं टोटो चलाते हैं तुम कितने भाई बहन हो? मैं तीन भाई एक बहन हो इन दीनों सोसल मीडिया पर तुम्हारा एक गाना बाइरल हो रहा है खुशी गुटका का गाना है जो तुम लोगों से अपील कर रही है कि गुटका को नहीं खाए तो थोला सा गुनगुना सकती हो उस गाना को यस सर कैसा है गाना? गुटका बनाने वाले क्या तेरे मने में समाई काहे को गुटका बनाई तुने काहे को गुटका बनाई लाखों को मरते देखा लाखों को मरते देखा फिर भी दयाना तुझे आई काहे को गुटेखा बनाई तुने काहे को गुटेखा बनाई गंदे चीजों से तुने इसको बनाया छिपकली को तुने मार सुखाया हडडी को पिसकर तुने इसको बनाया छिपकली को तुने मार सुखाया हडडी को पिसकर तुने इसमें मिलाया सडी सूपारी कूचर खाने से लाया छिपशिपतामाशा डेखे छिपशिपतामाशा देखे सासन भी बढ़ा रेजाए काहे को गुटेखा बनाये तुने काहे को गुटेखा बनाई QS class में तुम भठती हो ? मैं अभी 7th class में पढ़ती है है Yes sir आगे क्या करना चाहती हो ? आगे मैं पढ़कर के एक अच्छा singer बनना चाहती हो गायक बनना चाहती हो ? Yes sir लोग IAS IPS बनना चाहते हैं खुशी के मन में ये कहां से आ जया कि हम को singer बनना है ? मेरे मन में इसलिए ये आया कि मुझे इस चीज में इंट्रेस्ट बहुत है इसलिए मैं सिंगर बनना चाहती हूं तो सिंगर बनना चाहती थे तो तुम असलील गाना भी गा सकती थी असलील गाना मैं नहीं गाती हूं क्यों नहीं गाती हो असलील गाना गाओगी तो और तुरंत बायरल हो जाओगी नो सर असलील तो लोग गाते हैं और समाज को खराब कर रहे हैं मैं सोच रहे हैं कुछ अच्छा करें ताकि समाज को कुछ अच्छा मिल सके तो एक चीज़ जानती हो, समाज में जो अच्छा करता है उसे करने नहीं दिया जाता है, और जो बुरा करता है उसे जीने नहीं दिया जाता है, मालूम है? येस सर तो कैसे इस समाज से लड़ोगी, वो भी तुम एक बेटी हो? मैं कोशिज तो बहुत करूँगी तो निश्चीत तो और पर कोशिज करने बालों को कामीभी मिलती है? येस सर तुम अभी कर रही थी कि गुटका खा कर के लाखो लोग मरे हैं, लेकिन आज भी सरकारी कारजाले में जाओगी तो दिवाल पे बहुत सारे लोग गुटका के कलर से ही उसको रंग देते हैं अगर बहां का दिवाल का रंग भाइट होता है तो बो देखते देखते गेड़ूआ रंका हो जाता है गटका के कलर का देखी हो? अभी नहीं देखी हो बहुत सारे कारजाले में जाओगी तो देखीगी कारजाले तो भी नहीं न गई हो कभी ऐसे भी देखती होगी अस्कूल-उस्कूल के दिवाल पे भी लोग बुदकावाल वो तो देखी है ना तो उसी तरह से बहुत सारे सरकारी कारजाले में भी यह रहते हैं बिहार में पुर्ण रूपेन सराब बंदी है मालूम है मुख्यमंत्री कौन है बिहार के नितीश कुमार नितीश कुमार जी है और नितीश कुमार ही सराब बंदी की है बिहार में है ना सराब बंदी क्या कहना चाहोगी जो सराब पीते हैं उनको मैं उन लोग से यही कहना चाहते हूं कि आप लोग सराब नहीं पिए और मैं एक गाना के माधम से आप लोग को संदेश दे रही हूं क्या गाना है संदेश यही दे रहे हूं कि आप लोग ना पिए सराब इससे आप लोग को कई तरह की बिमारी होगी और घर में उल्धन भी हो जाएंगे तो गा करके ही सुना दो ना जीना है तो पापा सराब मत पीना इसने कईयों घर की खुसिया है छीना जीना है तो पापा सराब मत पीना कड़ी में है नत से चार पैसे कमाते हो ओ आधी से जादा सराब में उड़ाते हो कड़ी में है नत से चार पैसे कमाते हो ओ आधी से जादा सराब में उड़ाते हो बेच दिया तूने बेच दिया तूने अंगुठी का नगीना जीना है तो पापा सराब मत पीना जीना है तो पापा सराब मत पीना हना ये आपके पिता जी हुए यह सर्थ लगता है कि इसके गलाँ पर साक्षात सरश्वती भी राजमान है हाँ सर कैसा प्लेट फॉर्म चाहिए प्लेट फॉर्म तो साइए सर हम तो फिलाल अभी टोटो डिरेवर है सर हम तो कुछ अब करने पायांगे और एक अच्छा प्लेट फॉर्म ऐसा मिले कि बच्ची को कोई अच्छा इसके कला का बेहतर प्रदर्शन हो सकते हैं यस पढ़ने में कैसी है पढ़ने में अच्छी है कैसे यह सब सीख गई गाना इस साथ साल के उमार से सर्व गुन गुनाना इस्टाट की है तो हम समझें कि कुछ से अच्छा करके ही रहेगे यस और भी उनके भाई हैं क्या नाम हो खुशी बर्मा कैसी गाती है और जब गाती है तो आपको कैसा लगता बहुत अच्छा लगता है सबसे ज्यादा खुशी उनके बच्चों के माता पिता को होता है मा दो और खुस होती है जब उन्हें ये मालूम चलता है कि उनके बच्चे का काफी वेहतर प्रदर्सन हो रहा है क्या नाम हुआ आपका? रानी देवी खुशी आपकी बेटी है? जी जब गाती है तब कितनी खुशी होता है? बहुत खुशी होता है यह माल है और यह आखों की आशू जो है वो गरीवी की आशू है क्योंकि ऐसे लोगों को जरूरत है बेहतर प्रटफॉर्म का क्योंकि विहार में टैलेंट की कोई कमी नहीं है जैसा कि खुशी प्रदर्सित कर रही है और उश्मा के आखों में जो आशू है वो गरीवी की आशू है निश्चित तोर पे विहार की इस वेटी को अगर वहतर प्लेटफॉर्म मिले तो विहार का नाम और भी उपर जा सकता है खास कर जो विश्वगुरु नालंदा है उसका तो नाम और उचा हो सकता है लेकिन खुसी जिस छित्र में तुम जाना चाहती हो शंगीत के छित्र में है ना उस छित्र में काफी संघर्स है यह सर मैं करूगी वो संघर्स करोगी ना यह सर जो छोटे छोटे लोग होते हैं है देखती होगी समूंदर में बड़ी मचलिया जो है वो छोटी मचलियों को खाने का प्रियाज करती है और खा भी जाती है ना तो उन बड़े मचलियों से बचना होगा है जिस छेतर में तुम जाना चाहती हो फिल्म इंडस्ट्री हो गया भाइज सी यागे बड़े बढ़े लोग नहीं चाहेंगे कि और खुष जी आगे बढ़े और असलील ता तुम्हें स्टिन गाना गाओ और असलील नहीं नहीं डाओगी नो शर महीं lead लेकिन अभी देखती यह सब्त ज्रूल तोटी छोटी लड़कियां अधकटी बड़कटी है ना उपर नीचे पूरा यहीं अर्धुनग नवस्था में वो बाइरल होती है क्या कहना चाहोगी उन लड़कियों को जो इस तरह से सोसल मेडिया पर पूरा ट्रोल होती है मैं उन लोग को यही कहना चाहते हूं कि आप लोग छोटा-छोटा कप्रा ना पहने और यह तो समाज है समाज में ऐसा कप्रा क्यों पहनते हैं सब तो भाई बहन हैं देखते हैं कितना बुरा असर पड़ता है उन लोग पर लेकिन वो नहीं न सूचते हैं कि आना कुछ गाना भी गाई हो यह सर उन लोगों पर यह जो डिल्स बनाते हैं सौर्ट्स बना करके सोशल मीडिया पर पूरा ट्रोल रहते हैं और कहते हैं लाइक दीजिए सब्सक्राइब हमें कीजिए फॉलो कीजिए और फॉलो वैसे लोगों को किया जाएगा जो जमाना बदा लिगया जिन्स पहिन के नव की छोकरिया नाचे वीडियो बनाई जमाना बदा लिगया जमाना बदा लिगया फेस्बुक पर फोटो डाले रोजोई हो फिले टरी मार के धाई ले वना साबिया होला सगरो आओरी कुवार के लाइक कमेंट के फेरा में जाली सगरो काम भुलाई जमाना बदा लिगया जमाना बदा लिगया रीली बनावे घर के बहुरिया नाचे घुंगता उठाई जमाना बदा ले गए जिन्स पहिन के नव की छोकरिया नाचे बीडियो बनाई जमाना बदा ले गए जमाना बदा ले गए खीचे जाब सेलफी हो मुहमात खूब बना बे घरवा के बुर्खा बुरानिया देखी देखी खूब गलिया बे बुलू तो थी अरफोन लगा के भुनुर भुनुर बती आई जमाना बदा ले गए जमाना बदा ले गए रील बना बे घर के बहुरिया नाचे गुंगटा उठाई जमाना बदा ले गए जमाना बदा ले गए जिन से पहिन के नव की छोकरिया नाचे बीडियो बनाई जमाना बदा ले गए जमाना बदा ले गए और हकीकत भी कुछ ऐसा ही है कि आज का चबाना बदल गया है वैसे ही लोगों को लोग सबसे ज़्यादा सेर करते हैं फॉलो करते हैं और उन्ही के वीडियो पे कॉमेंट्स भी करते हैं अगर आप भी चाहते हैं कि खुसी के घर में और भी खुसी आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाईए ताकि खुसी जो है वो विहार का नाम रौसन कर सके। रही है मैं भी चाहता हूं कि खुसी के घर में ज्यादा से ज्यादा खुसी आए इसके लिए आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए फिल्म इंडस्ट्री तक इस वीडियो को पहुंचाए ताकि खुसी के घर में भी सोनु सूद का फोन आए और सीधे इसे मु अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब कर लिजी और पाइए बिहार की तमाम चोटी बड़ी खबरें अगर वीडियो फेस्बूक पेज के माधिम से देख रहा है तो पेज को फॉलो कीजिए धन्यवाद दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले